नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज फिर आप सभी के बीच प्रदेश की सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के बीच साझा करने आई हूँ। और आज का जो विषय है वह विषय है उत्तर प्रदेश शासन और साहित्य की प्रगति। आज का विषय है प्रदेश की सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन और साहित्य की प्रगति। आप सभी को बताकर बहुत ही हर्ष हो रहा है कि प्रदेश के सर्वोच्च संस्थान में जो सम्मानित बुद्धिजीवी अधिकारीगण हैं, कर्मचारीगण हैं, वह एक ओर प्रदेश को आगे बढ़ाने के लिए नीति विनिमय आदि पर अग्रेतर कार्रवाई करते हैं, तो दूसरी तरफ साहित्य के माध्यम से राज्य के विकास, आमजन के हितों के संवर्धन और समाज के समावेशी विकास के लिए अपनी लेखनी के माध्यम से साहित्य को एक नई दिशा और दशा दे रहे हैं। बहुत ही हर्ष की बात है कि प्रदेश के सर्वोच्च संस्था में अनेक प्रकार के साहित्यिक पत्र पत्रिकाएँ प्रकाशित की जाती हैं और इन पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से अपनी भावनाओं को बुद्धिजीवी अधिकारीगण और कर्मचारीगण द्वारा व्यक्त किया जाता है तथा उन समस्त पहलुओं को इंगित किया जाता है कि समाज में क्या परिदृश्य है, युवाओं का क्या भविष्य है, हमारी सोच किस दिशा की ओर जा रही है, क्या हमारी सोच 21वीं सदी भारत की सदी के रूप में स्थापित हो सकती है। तो वहीं दूसरी तरफ अपनी लेखनी के माध्यम से प्रदेश की वास्तविक दर्पण को भी व्यक्त करते हैं। आप सभी को बताना है कि प्रदेश के सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन में सचिवालय साहित्य की पत्रिका, सचिवालय दर्पण पत्रिका के साथ साथ पेंशनर एसोसिएशन के द्वारा सचिवालय साहित्य की पत्रिका निकाला जाता है। और हर्ष की बात है कि अपने देश में एक अद्भुत साहित्यिक संस्था है, वह साहित्य संस्था है राज्य कर्मचारी साहित्य संस्था। इसका ऑफिस भी प्रदेश की सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन के परिसर के भीतर ही अवस्थित है, जहां से अपरिहार्य पत्रिका का प्रकाशन होता है। अभी आपको मैं दिखाती हूँ इन सभी पत्रिकाओं को। यह है सचिवालय साहित्य की, जिसमें राजपत्रित अधिकारी के सौजन्य से इस पत्रिका को निकाला जाता है। और इस पत्रिका में आप देख रहे हैं सारे अधिकारियों के जितने भी आलेख वगैरह हैं इसमें आप पाएंगे। इसके साथ इसमें जो साहित्यिक अभिरुचि की जो महत्वपूर्ण सूचनाएं होती हैं उसमें भी आप पाएँगे। दूसरी पत्रिका मैं आपको दिखा रही हूँ, सचिवालय दर्पण। यह भी प्रत्येक वर्ष प्रकाशित होता है, जिसमें प्रदेश के सर्वोच्च संस्थान के जो भी अधिकारीगण हैं, कर्मचारीगण हैं, उनकी लेखनी आदि को प्रकाशित किया जाता है। तीसरी पत्रिका मैं दिखा रही हूँ, पेंशनर्स परिकल्प। यह जो पत्रिका है, यह उत्तर प्रदेश सचिवालय के जो पेंशनर वेलफेयर एसोसिएशन है, उनके सौजन्य से निकाला जाता है। और इसमें भी न सिर्फ़ पेंशनर अधिकारीगण, कर्मचारीगण के साहित्य आदि को प्रकाशित किया जाता है, बल्कि यदि सचिवालय के जो अन्य अधिकारीगण हैं, उनको भी अपनी आलेख वगैरह, अपनी कविताएँ वगैरह प्रकाशित करवानी होती है तो अवश्य इसमें प्रकाशित किया जाता है। और जो चौथी पत्रिका है, वह है अपरिहार्य पत्रिका। यह पत्रिका राज्य कर्मचारी साहित्य संस्थान के सौजन्य से प्रकाशित किया जाता है और इसमें खास बात है कि इसमें न सिर्फ़ प्रदेश के सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन के अधिकारीगण की साहित्यिक लेखनी प्रकाशित होती है, बल्कि प्रदेश, अन्य प्रदेश अर्थात देश के अपने जो भी साहित्यिक अभिरुचि रखते हैं, जो सरकारी सेवक हैं, उनकी लेखनी को इसमें प्रकाशित किया जाता है। बहुत हर्ष की बात है कि यह मात्र एक पत्रिका नहीं है, बल्कि हम सभी के विकास का आधार है, क्योंकि पत्रिकाएँ, लेखनी, साहित्य हमें एक प्रेरणा देता है कि हम कैसे आगे बढ़ेंगे, समाज को कैसे आगे बढ़ाएँगे। जैसा कि आप विदित है कि जब हमारा देश स्वतंत्र हो रहा था तो साहित्यकारों की भूमिका महत्वपूर्ण थी देश की आज़ादी दिलाने में, क्योंकि उन्होंने अपनी साहित्यिक लेखनी के माध्यम से लोगों को जन जागरूक किया, लोगों को बताया कि वर्तमान परिवेश कैसा है, वर्तमान परिवेश में क्या-क्या कमियाँ हैं और वर्तमान परिवेश की जो कमियाँ हैं उसको कैसे हम दूर करेंगे। इस प्रकार साहित्य का अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान होता है। साथियों, साहित्य ही जीवन है, साहित्य ही सार है। यदि साहित्य के मार्ग पर आप जाते हैं तो अवश्य ही आप अपने भावनाओं को साहित्य के माध्यम से उकेरते हैं। और जिस दिन हम अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं करते हैं, हम अपनी भावनाओं को एक सफलता यंत्र के रूप में प्राप्त करने के लिए कार्य नहीं करते हैं, उस दिन ही हमारा पतन हो जाता है। और हमारे पतन के साथ ही हमारे समाज और हमारे देश का विकास रुक जाता है। तो अवश्य आप सभी इस पतन की ओर न जाइए, बल्कि आप अपनी साहित्यिक अभिरुचि को आगे बढ़ाइए और इस अभिरुचि के माध्यम से देश के विकास के लिए अपनी लेखनी के माध्यम से जन जन तक एक जागरूकता फैलाइए कि कैसे हमारा देश इक्कीसवीं सदी में भारत की सदी स्थापित होगा। तो साथियों, मुझे पूरा आशा और भरोसा है कि आप इस साहित्यिक पत्र पत्रिकाओं के बारे में जानकर एक आशा की किरण आपके भीतर जगी है। यदि आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको भी सुअवसर प्राप्त होगा इन पत्रिकाओं में अपनी साहित्यिक लेखनी प्रकाशित कराने के लिए। तो इसी के महत्वपूर्ण संदेश के साथ मैं Seema Gupta आप सभी से विदा लेती हूँ। नमस्कार।